Hey everybody, सभी का welcome है Y.E.D. Your English Shooter पे आज की class Times of India की इस editorial से है History Lesson इसका title है इस article में आप जानेंगे Special Economic Johns के बारे में जिनको Industrial Cities भी बोला जाता है एक economic concept है अगर आपके लिए नहा है तो जरूर से आप सीखें इसको, समझें इसको शुरू करेंगे इसको अपने quiz के साथ में बड़ा interesting और informative article है और उतना ही interesting आपका quiz भी है जो भी इस class में आप सीखें class के अंत में इस quiz पे आपको apply करना है अगर ठीक मन से class आप लेंगे तो 9 में से 9 आपको number मिलने चाहिए या को objective है solutions आपको class के last में करवाएंगे आईए पूरे मन से lecture को शुरू करें चलिए कह रहा है history lesson lesson तो आप समझते हैं सबक और history का मतलब होता है इतिहास तो क्या सबक हमें इतिहास से मिलता है lesson के लिए एक बहुत अच्छा one word है हमारे पास याद आगया होगा आपको अभी तक जो बच्छे class में regular है है ना one words अपने करते रहते है one word है lesson के लिए take away और इसको याद रखने का तरीका क्या है take मतलब ले जाना away मतलब दूर जिस seat से आप कुछ seat बाहर निकालें जिस घटना से आप कोई सीख निकालें take away करें वही आपका lesson है वही आपका सबक है ऐसे आप इसको याद रखें करें जी government of India's industrial cities plan will face challenges GOI government of India को बोलते हैं करें भारत सरकार का GOI का जो नया plan है industrial cities का plan करें ये plan face करेगा सामना करेगा चुनोतियों का challenges का और कौन से challenges that other mega projects failed to overcome ये वही challenges है जो दूसरे ऐसे mega projects हैं बड़े projects हैं mega मतलब बड़े scale पे जो दूसरे ऐसे बड़े projects जो थे past के वो fail कर गए नकाम्याव रहे overcome करने में फत्य करने में किसी चीज को overcome करना किसी चीज पे पार पाना फत्य पाना तो इससे पहले जो plans आये हैं जो मुश्किले उन्होंने सही जिन चीजों के सामने वो fail हुए वही challenges ये नया industrial cities plan भी face करेगा तो एक lesson हमें history से ले लेना है और उन challenges के लिए पहले से खुद को तयार करना है इसकी वहब है will face other mega projects इनकी वहब है failed दोनों close जुड़े हुए that नाम की conjunction से relative pronoun का काम कर रही है overcome करना किसी चीज पे फत्य पाना किसी चीज को हराना ठीक है ना उसको triumph करना conquer करना defeat करना चलिए अब जल्दी से आगे बढ़के इस आर्टिकल की वोगाएप एंजर डालते है चार-पांच मोटे-मोटे words है शुरू में देख लो ताकि इस आर्टिकल को smoothly बढ़ सको class को अभी से एक like अभी से एक share दे दो आपके छोटे-छोटे like से एक channel को बहुत reach मिलती है ये YouTube पे तो अपनी classes आई रही है इन classes के साथ में आपको अगर structured way में guidance रही हो अपने exams के लिए तो download करें YET Your English Shooter app को comment section में इसका link मिलेगा आपकी अपनी app है बहुत affordable prices में quality content वाले courses आपको मिल जाते हैं जैसे writing का course इस course में 60-70 गंटों में आपको English writing सिखाई जाती है फिर आपको essay लिखना हो report लिखना हो answer लिखना हो ये सब इसमें basic से cover होता है 50,000 से भी जादा बच्चे इस course में enrolled हैं फाइदा ले चुके हैं इसी तरीके से आपको mission civil services course मिलेगा जो की writing course का ही बड़ा form है इसमें आपको सारे topic जो civil services के लिए ज़रूरी है राइटिंग के हिसाब से जैसे answer writing, pricey writing, cset, descriptive ये सारे topic आपको 200 गंटे के इस course में अच्छे से तयार करवाए जाते हैं course पे भी कुछ coupon सर रहे हैं फाइदा ले ले लेना banking और SSC के course में full practice sets मिलेंगे आपको prelims, mains के clerical, PO के एक-एक साल के practice course हैं हर question को आप previous year papers के साथ में तयार कर सकते हैं एप का link comment section में है कोई query हो तो ये whatsapp number है इस number पे आप team से जुड़े उनसे कुछ पूछना हो तो पूछ पाएंगे और राइट, vocab sheet अपनी form में weather word का मतलब होता है किसी चीज को बहादुरी से हिम्मत के साथ में सहना गलत चीज को है ना गलत वक्त को अगर face कर रहे हैं तो आप weather कर रहे हैं अब ये नया meaning होगा आपके लिए weather word तो आपने पहले सुनी नहीं तो इसको याद रखने का तरीका क्या है जब खराब मोसम होता है आप जैसे दैसे उसको जहलते हो ना अगर आप बहार हो तो कहीं बरसात होगी तो कहीं पर किसी चीज की चाहों में रुख जाओगे कैसे भी करके जब आप खराब मोसम को जहलते हो वेदर को वहीं से इस वर्फ को बनाया गया किसी खराब वक्त को सहना चोटे दुकानदार या चोटे विजनस जनरली फेल करते हैं वेदर करने में या सहने में असर को एफेट को महंगाई और मंदी के इन्फलेशन और रिसेशन के यह बड़े कॉवन से वर्फ हैं इन्फलेशन यानि महंगाई रिसेशन यानि मंदी अगर आप इन क्लासिस में नहीं हो यह वर्फ आपको नहीं आते हैं तो लिख लो इनको बार-बार यह वर्फ आपको मिलेंगे सहने को एंडियोर करना रेजिस्ट करना इसलिए बोल रहाँ क्योंकि वनवर्ड है एपीटमाईस और यह वर्ड बना है एपीटमी से यह क्या लिखा हुआ है एपीटॉम हिंदी वीडियो वाले यह वो लेंगे ना एपीटॉम, एपीटॉम नहीं है यह एपीटमी है epitomy मतलब किसी चीज का perfect example किसी चीज की सबसे अच्छी मिसाल अगर आप inventors और investors की मिसाल चाते हैं तो आप देखेंगे Elon Musk को अगर आप investors देखना चाते हैं दुनिया में कौन बड़े हैं तो आप देखेंगे Warren Buffett को अगर आप leaders देखना चाते हैं तो आप देखेंगे Obama को वाजपई को अंदर अंदर Modi को यह सब epitomy है leadership की science की या innovation की ऐसे इस word को याद रखें to be the perfect example of something Apple, McDonald's and Starbucks epitomize the American way of living यह जो तीन कंपनियां है बड़ी कंपनियां US की, Apple, McDonald's और Starbucks यह perfect example देती हैं आपको epitomize करती हैं American लोगों के जीवन जीने के तरीके को iPhone चलाएंगे वो McDonald's में खाना खाएंगे और Starbucks की coffee पियेंगे यही है अमरीका है ना दूर से देखने में अमरीका को इस तरीके से आप देख सकते हैं तो epitomize इसकी verb form है epitomy of course noun form है you'll see the word embody in the article today अब यह embody कै है देखिए body मतलब शरीर है ना और M लगा करके इसकी verb बनाई हुई है जब भी किसी चीज का आप example बनते हैं तो आप ऐसा समझ ले कि उस चीज को आपने एक शरीर दे दी है समझ पाए आप इस बात को जैसे कोई बड़ा आदमी है लीडर है जो leadership का example है अपिटमी है तो उसने leadership को एक शरीर दे दी है मतलब उस आदमी को देख करके आपको बता लगेगा कि leaders ऐसे होते हैं तो किसी चीज को मूर्त रूप देना शरीर देना embody करना कहलाता है अपिटमी का synonym है थोड़े complicated words हैं लेकिन break करके समझो इनको हर word को कैसे बनाया गया है चली अगला word है अशर in phrasal verb है अशर वो आदमी होता है जो दर्मान बोलते हैं जिसको अपने cinema hall में आपको मिलेगा जो आपकी seat तक लेके जाएगा hotel restaurants में मिलेगा अगर आप अच्छी hotel में जा रहे हो किसी बड़ी में तो आपको आपके gate से लेकर के seat तक आपको जो है आपकी table तक आपको company करेगा तो वो आदमी अशर कहलाता है जो आपको समझगे ना कहीं नई जगह पर आप जा रहे हैं वहां पर आपको guide करे तो अशर in करना किसी चीज को नई चीज को लेकर के आना bring in करना introduce करना और इसको come up with करना भी बोलते हैं क्योंकि किसी चीज को लेकर क्या आप आए हैं कम अप हुए हैं किसी चीज के साथ with है ना सब connected the cold war ushered in या came up with a new era of nuclear weapons जो the cold war था शीत यूद था वो लेकर के आया एक नए युग को नए एरा को ज you'll see the word or the phrasal verb come up with in the article today अशरीन किसी और class में आ जाएगा है ना connected है को याद रखना kick in ring in सभी इसके synonyms हैं चलिए last word है अपना enumerate एक बार के लिए आँक बंद करो और इस word को बोलकर देखो enumerate इसमें कौन से word की जलक आ रही है number के आ रही है ना संख्या की आँकड़े की figure की enumerate करना किसी चीज को साफ शब्दों में figures के अंदर संख्या के अंदर बताना वो जो था ना कितने आदमी थे कालिया तो वो जो कालिया को गबर ने बोला था कि enumerate करके बताओ एक थे अनेक थे दस थे पांस थे तो enumerate करना किसी चीज को clearly numbers में बताना the report enumerates the incidence of child deaths ये report आंकडों में बताती है उन घटनाओं को जो है child deaths की और कौन सी child deaths that were caused by substandard medicines जो caused by थी जिनका कारण था खराब तरह की दवाईया substandard medicines इसको itemize count या tabulate करना भी बोलते हैं itemize या नहीं item wise बताना item number 1 item number 2 count करना तो आप समझते ही है और tabulate में आप table बनाएंगे और table generally figure से ही बनाए जाती है आंकडों की ही बनती है तो आंकडों से इस word को connect करें चलिए चार words है और खूब detail में आपको करवा दी है इस तरीके से करवाई हैं कि अगले 6 मिने तक आपके दिमाग में रहेंगे और अगर classes में regular हो तो ये बार-बार repeat होंगे फिर permanent हो जाएंगे एक समरी आपको दें किस बारे में लिखा हूँ article पता लगे देखो एक concept था special economic zone का आज भी है आपको ऐसी जड मिलेंगे गुडगाव में जैपूर में पुने में अमदावाद में और special economic zone क्या होते हैं सरकार एक जमीन का बहुत बड़ा हिस्सा शहर के बार इंडस्ट्री के लिए बुक कर देती है और उसमें जो इंडस्ट्री इंवेस्ट करेगी अपनी दुका अगर कोई बाहर का bank special economic zone में आकर के माली जे standard charter bank है कहीं US का UK का bank है किसी ऐसी जड में काम कर रहा है तो उसको वैसी ही सुधाएं और tax लगेगा जैसे वो अपने देश में काम कर रहा हो तो ऐसी सहुलियत सरकारे देती हैं ताकि देश में तरक्की हो विकास हो economy बढ़े आगे और jobs create हो और इससे बाहर से आने वाली company को भी एक प्रलोबन मिलता है attraction मिलता है देश में आकर के किसी भी country में invest करने का इनी industrial city इनी SCZ को आजकल बोला जाने लगा है industrial city plan इसमें एक city बनेगी जिसमें कुछ 10-20,000 लोग रहेंगे उनके रहने की जगा होगी वहीं factory होगी वहीं SCZ खोले थे लेकिन कुछ चुनोती हैं जिनको आप जेल नहीं पाते हो और वहीं चुनोती हैं इस बार भी आपके सामने आएंगी जब आप नया प्लान industrial cities plan बना रहे हो तो कान को हमने ऐसे से ऐसे पकड़ा गुमा के पहले कुछ और बोलते थे अब कुछ और बोलते हैं रि अनलाइज कर रहे हैं सभी चुनोतियों को पास्ट को और साथ में कौशन दे रहा है चितावने दे रहा है कि आपको क्या करना चाहिए चलिए शुरू करते हैं करहें जो कैविनेट है कैविनेट क्या होता है मंतरी मंदल इसको आप पार्लेमेंट भी बोल सकते हैं करें जो cabinet है उसका जो decision है parliament का कि approve किया जाएगा 12 नहीं industrial cities को और कैसे एक निवेश या investment के साथ इतने 1000 करोड की लगबग 4.5 billion dollars की करें ये decision जो है impressive है बहुत ही अच्छा decision है impression इसका बहुत अच्छा है और कैसे in intent अपने इरादे में तो इस decision का इरादा देखे तो बहुत अच्छा है बड़ी अच्छी सोच से बनाया है वर decision है intent या नहीं इरादा आप समझते हैं किसी चीज का purpose decision की वह भब है decision की वह भब है is subject वह पकड़ते जाना है ना sentence का आपको सर पैर तभी मिलेगा सर पैर मा समझते हैं सर और पैर आपको तभी मिलेगा जब subject वह पकड़ लोगे क्यराई जी spread across 10 states the projects aim to boost domestic manufacturing क्यराई जो spread है फैले हुए हैं 10 states में 10 राजियों में क्यराई ये जो projects है ना इस प्रकार के कौनसे projects जो spread है फैले हुए हैं क्यराई जी ये projects aim करते हैं कि boost करेंगे बढ़ावा करेंगे domestic manufacturing को घरेलू manufacturing sector को और कैसे by building green field cities बिल्ड करके green field cities को अब ये green field cities क्या होती हैं आपको भी detail में समझाऊंगा economic concept है तो ये cities बना करके domestic manufacturing को boost देंगे और ये पूरा काम करेंगे कैसे ये ये पूरा काम करेंगे भाई साग embodying plug and play and walk to work concepts embody करते हुए मूर्त रूप देते हुए materialize करते हुए epitomize करते हुए इन दोनों concepts को पहला है plug and play दूसरा है walk to work plug and play क्या होता है आपने एक पूरा जो factory का setup बिठा दिया मतलब आपने जगा खाली दे दी है न एकदम आपको industry के लिए तयार आपने जगा बना के दी industry क्या करेगी कोई company आएगी अपनी machine लाएगी airplane से वहाँ पे fit करेगी एक दम बिल्कुल plug and play वाली बात हो जाएगी रातो रात जो है काम शुरू हो जाएगा जैसे charger नहीं होता आप plug किया और play किया mobile charge होने लगा वैसे ही आपकी industry जो है रातो रात खड़ी हो जाए plug and play और walk to work का मतलब क्या है जो आदमी वहां काम करेंगे वह वहीं रहते होंगे बस घर से बाहर निकले ब्रश किया नहाए और चलेगा इसी दे है ना काम पर तो एकदम काम वहां सब वहीं पर हो जाएगा walk to work वाला system होगा तो इन दोनों concepts को नए concepts को मूरत रूप देते हुए ये projects इ मूरत रूप देना, epitomize करना, किसी चीज का perfect example बनना, green field cities क्या होती है, देखो green field और brown field दो concepts है economy में, अगर किसी चीज को नए सिरे से बनाते हो तो वह होता है green field, अगर कोई बिगडी हुई चीज को फिर से सही करते हो तो वह होता है brown field, जैसे आपने कुछ नई company खोली, तो उसको आपने सही किया, तो आपने brown field investment की, तो यह cities जो है नए सिरे से बसेंगी, इसलिए green field cities होंगी, चलिए, spread यहाँ पे वो अपकी third form है, participle का का काम कर रही है, v1, v2, v3 spread की same होती है, spread, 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 करे जी a million direct jobs and 3 million indirect jobs would be created through the initiative, करे एक million सीधे सीधे jobs मिलेंगी, 10 lakh jobs, और 30 lakh indirect jobs जो है, वो passive voice में create की जाएंगी, इस initiative के जरिये, और कौन सा initiative है, which is to fructify by 27, करे जो की fructify होने वाला है, is to, future की बात कर रहा है, is to, m2, r2, है न, यह काम होने वाला है, करे यह वही initiative है, वही कदम है, जो फल देगा, fructify होगा, है न, एकदम पूरा तयार हो जाएगा, 2027 तक, government has claimed, सरकार ने ऐसा दावा ठुका है, समझ गे, तो यह 30-40 lakh jobs को create कर देंगे, अगले 2 सालों में, jobs की वाब है, would we create it, which की वाब है, is to, m2, r2, बताते हैं आपके future के plan को, और वो वाला plan जो, यह informal structure है, इसको आप writing में कम use करते ह में जादा आती है, है न, I am to go, the president is to visit, है न, यह काम future में होने वाला है, फ्रेक्टिफाई होना, किसी चीज को fruit लगाना, फल लगना, किसी चीज का एकदम तयार हो जाना, पक करके, है न, फ्रेक्टिफाई, करें, follow-up to a budgetary announcement, the 12 cities would add to 8 such cities, करें जी, एक follow-up जो है, इस budgetary announcement के, बजेट में कुछ announcements हुई थी, कि 8 बनाएंगे, 7 बनाएंगे, उसके बाद में पीछे-पीछे एक announcement हो रहाई, follow-up announcement, करें उसके तोर पे, यह 12 cities जो है, यह add to हो जाएंगी, जुड जाएंगी, 8 such cities से, ऐसी 8 शहरों से, और कौन से शहर है, that are already under different stages of implementation, जो पहले से ही different stages के implementation के, जिन पर पहले से काम चल रहा है, तो मान लेजिए, 8 cities पिछले 2021-22 के budget में एक होशित हुई थी, बन रही होंगी वो, इस budget के अंदर 12 और जोड दी, तो 12 और 8 कितने हो गए, 20 हो गए, तो यहाँ पर एक RC का question बनाना चाहिए, तो बन सकता है, है न, overall how many cities या industrial cities are, have been approved by government of India तो 12 और 8 भी cities हो चुकी है, cities की वोब है, would add, that की वोब है, are that I, 8 cities के लिए, चलिए, next sentence को ध्यान से देखना, that some success has been achieved in investment terms at 4 industrial cities that are in place is a cause for optimism है, करे जी that यानि ये बात की, और या कौन सी बात, की कुछ success अचीव कर दी जा चुकी है, कुछ, है न, थोड़ी सी success हमें मिल चुकी है, और किसमें investment terms में, निवेश के रूप में, और कहां पे, चार cities में, भै आठ तो बन रही हैं, बारा जुड़ी, तो पुरानी वाली आठ में, चार के अंदर कुछ success हमें मिली है, करे जी वो cities, जो की are, that are, है, in place, अपनी जगा पे, जो अपने काम जिनका शुरू हो चुका है, करे जी that, जो ये बात है, कि ऐसा हुआ, ये बात is, है, एक cause for optimism, एक optimism का कारण, या आशावाज का एक, समझगे न, reason, sentence की structure देखी, that की वो है, is, ये बात हमारे लिए optimism है, और बात क्या है, some success has been achieved, कुछ success जो है, अचीव हो गई है, that आया cities के लिए, वो cities that are in place, ये जो that वाली structure है, पता नहीं किसी बच्चे ने पूछा ना मुझसे comment में सर, ये बनी कैसे, ये that से क्यों जुड़ गया, actual में ये structure जो होती है, वो full form structure की होती है, the fact, that, ये जो the fact that, यहां से structure शुरू होती है, the fact को ये खा जाते हैं, अगर आप ऐसे बनाएंगे न, the fact that some success has been achieved, is a cause, तो फिर the fact की verb बन जाती है, is, और that बन जाता है, conjunction, लेकिन य इडिटर के, the fact को खा जाते हैं, that लिख देते हैं, तो हम that की verb को इजमान लेते हैं, optimism यनि आशाबाद किसी चीज को लेगर के hope, करे जी for instance, Tata's announced a mega investment of 91,000 करोड, करे अब 4 की बात कर रहे थे, 4 में investment आईए, तो करे example के लिए Tata's ने announce किया है, Tata's मतलब Tata Group, Tata Suns जिसका नाम है, तो Tata Group ने announce किया है, एक बहुत बड़ी investment को 91,000 करोड की, for a semiconductor fabrication unit at Dholera, Dholera में एक fabrication unit होगी, semiconductor की earlier this year, इसी साल की शुरुबात में, तो Tata's जो है, already semiconductor बनाने की कोशिश कर रहे हैं, AMD या NVIDIA पता नहीं कौन सी company के साथ में मिलकर के Dholera में कर रहे हैं, तो एक पहला example इन्हों ने आपको दिया, Tata's की वह वे अनॉंस्ट, कराजी reports say, Hyundai has agreed to set up an automobile hub at Zahira Baden, तलंगाना, और करा reports ऐसा भी कहती है, हमें ऐसे सुत्रों से पता लगा है, क्या पता लगा है, कि जो Hyundai नाम की company है, कहा की Hyundai, South Korea की है, जो Hyundai नाम की company है, वो भी agree हो गई है, set up करने के लिए, establish करने के लिए, एक automobile hub को, two wheeler और four wheeler के hub को, जहिराबाद नाम की जगा पे तलंगाना में, one of the cities green lighted on Wednesday, जो ये जो Wednesday को green light मिली हुई, हरी जंडी मिली हुई cities में से एक city है, जहिराबाद, तो 12 जो cities नहीं बनेगी, उनमें से एक में पहले ही investment आने का promise Hyundai से हमे कि वह है, has agreed, set up करना, establish करना, किसी चीज़ को, set up से बनने वाली, यानि set से बनने वाली, पांच phrasal verbs जरूर याद रखे, set up, set in, set out, set aside, और set forth, screenshot ले लेना, एक एक करके बता भी देता हूँ, set up करना तो आपने देखे लिया, किसी चीज़ को establish करना, system बिठाना, set in का मतलब ह होता है, किसी चीज़ की शुरुवात होना, सर्दिया शुरू हो गई, तो winters have set in, war शुरू होगी, the war has set in, generally negative चीज़ों के लिए use होता है, जैसे infection कहीं शुरू हो गया, infection has set in, तो setting जो है, negative चीज़ों की शुरुवात के लिए use होता है, set out करना, किसी journey पे जाना, set out for a world trip, set out for a picnic, जहां भी आप निकल रहे हैं, trip के लिए, किसी journey के लिए set out करते हैं, set aside का मतलब होता है, किसी चीज़ को side में set कर देना, या तो वो आपके काम की नहीं है, तो आप उसको discard कर रहे हैं, खारिज कर रहे हैं, और या फिर वो बहुत ज़्यादा काम की है, future के लिए save कर रहे समझें, set aside जो है, इसके दोनों ही meanings है, जो काम का नहीं है, वो side में फैक दिया, या बहुत काम का है, जो side में अलमारी में रख लिया, depending on the context आपको सही meaning को use करना होता है, set forth या put forth, set या नि put किसी चीज़ को रखना, forth मतलब आगे, या तो आप अपनी views को express कर रहे हैं, अपनी की तरफ जाना, या तो खुद चाना, या अपनी opinions को अपनी viewpoint को किसी के सामने express करना, तो ये 5 phrasal verbs हैं, देख लो इनी में से कोई कभी ने कभी कहीं टकर जाएगी किसी exam में, exam में नहीं भी आए, कहीं reading के अंदर, कहीं आपकी understanding में, बड़ी comments ही है, सब को आनी चाहिए, चलि है, लेकिन जो larger government का agenda है, बड़ा agenda जो है, manufacturing को boost करने का, उसने छोड़ दिया है, बहुत कुछ, जो अभी भी desired है, जिसकी अभी भी ख्वाइश है, मतलब इस agenda में बहुत ऐसी चीजे हैं, जो अभी हम चाते थे हो जाएं, लेकिन अभी तक नहीं होई है, agenda का मतलब होता है, plan, plan या agenda की वह है, has left, अब example देगा, कह रहा है, make in India, launched in 2014 with fanfare, was meant to increase manufacturing's share of GDP to 25% by 2025, कह रहा है, जो make in India था, अब देखो इसके लिए, additional information दी गही है, जो launch हुआ 2014 में, बहुत धुमधाम के साथ, fanfare के साथ में, कह रहें, ये make in India plan जो था, ये भी meant था, इसका भी ये इरादा था, when something is meant to do something, उसका ये meaning या इरादा होता है, तो ये इसका भी इरादा था, meant था, ये, design था, कि ये increase करेगा manufacturing sector के share को, हमारी GDP में 25% तक, है न, GDP का 25% manufacturing को ले आएगा, जो 17-18% रहता है, और कब तक ले आएगा by 2025, 2025 तक, and create 100 million additional jobs, और 100 million नहीं जोब्स को भी पैदा करेगा, 10 करोड नोकरियां लाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, make in India की वह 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 वाज, it was meant to do these two things, करहें, ये target नहीं मीट हो पाएंगे, अगले साल तक 2025 तक, जैसा हमने सूचा था, करहें जी, the earlier special economic zone और sage policy, had also failed to achieve this objective, its objectives, करहें जी, इससे पहले वाली जो sage policy थी, मैंने आपको बताया था न, special economic zone, अब इसको industrial city बोलने लग गए, बस नाम बदल दिया, करहें जी, पहले वाले नाम की जो policy बनाई थी, वो भी fail कर गई, achieve करने में अपने पूरे objectives को, तो सारे objectives नहीं हुए होंगे, हलांकि बहुत जादा successful, जो सोच जाता उतनी नहीं है, लेकिन काफी successful रही है, sage, अगर आप इसके बारे में detail में पढ़ेंगे, करहें, how vigorously projects are pursued, post announcements is a key factor here, करहें जी, कितने vigorous vigor के साथ में, vigor यानि जोश, करहें, कितनी जोश लगन के साथ में, projects को pursue किया जाता है, उनको आगे बढ़ाया जाता है, announcements के बाद में, घोशना के बाद में, करहें, ये जो चीज है, ये एक key factor है, important कारण है, यहाँ पर, तो announcement अच्छी है, लंबी दुमधाम से, अच्छा plan है, सब कुछ ठीक है, लेकिन जब बाद में, उसको implement किया, तो उसमें, जोश की कमी थी, उसमें आपने energy नहीं रिखाई, तो अगर कितना vigorously आप उसको implement या pursue करते हैं, वही सबसे बड़ा deciding factor होता है, प्रोजेट्स की वह औभए, आर परस्यूड, परस्यू करना, किसी चीज़ को आगे बढ़ाना, उसको पीछा करना, ऎना, उसको, जैसे आपको degree करना तो आप degree परस्यू कर रहे हो, MBA की डिगरी है, वकालत की डिगरी है, तो यह project को जब सरकार परस्यू करती है, तो इनको cover करती है इनको complete करती है vigorously यानि vigor के साथ vigor यानि जोश ये पूरा जो close है कितने जोश के साथ में ये काम होता है ये पूरे close की वह बैए is ये काम ही अपने आप में key factor है ये पूरा कितने जोश के साथ हुआ there is also the larger issue of planning for the sector करे जी बड़ा मुद्दा भी है planning का इस पूरे sector के लिए और वो कैसे करे जी वो ऐसे for instance we are yet to come up with a new industrial policy उधारन के लिए हम अभी भी come up करना बाकी है yet यानि बाकी है come up with होना यानि लाना introduce करना हमारी नई industrial policy को आज के जवाने के हिसाब से वी की वो अब है आर we are yet to come up with अभी भी आना बाकी है come up with करना अशरीन करना introduce करना launch करना throw up करना kick in करना ring in करना सारे phrases वर्ड्स बताये थे न आपको किसी चीज़ को लाना करा industrial cities work best when planned alongside larger urban development of chosen sites industrial cities जो है work best करेंगी सबसे अच्छे तरीके से तब काम करेंगी जब वो planned होती है जब उनको plan किया जाता है और किसके साथ साथ बड़े urban development के साथ में उन chosen sites के तो city बनाने से कुछ नहीं होगा वहाँ पे अच्छी drainage हो पानी की अच्छी सुविदा हो electricity बहुत अच्छे से हो transportation हो bridges हो flyovers हो tunnels हो जब urban development उन cities की करोगे शहर बना के उनको बसाओगे तब ये industrial cities industrial park सबसे अच्छे से काम करते है cities की work best they work best when this happens करेंगी this is the experience of China with sages at places like Shenzhen and Henan करें यही experience है यही अनवव है हमें चाइना से मिला है जिसमें sage लगे हुए है कई जगाओं पे जैसे इन दोनों शहरों में simple sentence है चाइना का example दे रहे करें several industrial cities government wants to develop aren't large enough करें बहुत सारी industrial cities जो हैं जिनको सरकार चाती है develop करना वो भी large enough नहीं है पर आप तोर पे बड़ी नहीं है dash लगा के बता रहे example देखे करें जी one at प्रियागराज is a mere 352 hackers करें जो एक है प्रियागराज में वो सिरफ 352 एकड की है city के इसाब से देखे तो बहुत छोटी है ऐसे लगता है कि इस एक बड़े खेत में कुछ बसा हुआ है ना 352 एकड में industrial cities की वो भे aren't they aren't large enough enough नाम का जो देखो ये एडवब बन जाता है adjective ही बन जाता है जब भी किसी adjective के बाजू में आएगा तो एडवब के काम करेगा और हमेशा adjective के बाद आता है good enough, large enough high enough, expensive enough, cheap enough adjective के साथ में रखोगे एडवब बनेगा और हमेशा उसके बाद में आगर एडवब बनेगा पहले कभी नहीं आएगा और अगर noun है तो फिर noun के तो पहले आई जाएगा ये normal adjective की तरह है अगर कोई noun रखा होता तो चलिए one की वोब है इनिशेटिव वोड ऑजो हिंज on coordination with states करें success का जो initiative का success है कामयाभी है वो साथ ही साथ हिंज on करेगी वो निर्बर होगी states के वीच में बीच में coordination के साथ उनके वीच में सयोग के साथ some of which are ruled by opposition parties जिन में से कुछ एक ruled by हैं जिन में से कई हमें rule चल रहा है opposition का विपक्षी दलों का चलिए success की वोब है would hinge on, hinge on करना, anchor on, rely on depend on सब का मतलब होता है किसी चीज़ पे निर्बर होना states के लिए आया which, which की वोब है are ruled, some of states which are ruled by the opposition parties चलिए concept करवा देता हूँ आपको a mayor और mayor ली इस पे पूरा grammar concept एक class की हुई हमने 10 minute की मैं कोशिश करूँगा याद से आज उपर इस i बटन में डाल दूँ ताकि बाद मैं आप इसको detail में refer कर सकें ठीक है जिन बच्चों को concept ये थोड़ा सा लगता भी है ना थोड़ा सा ये tricky लगता है वैसे तो concept आपको पूरा आना ही चाहिए concept क्या है जी concept यह है जी mayor एक adjective है और mayor ली एक adverb है दोनों का मतलब होता है only या केवल है ना सिर्फ only या केवल अब क्योंकि mayor एक adjective है तो इसलिए articles हमेशा mayor से पहले आएगा a mayor and mayor and तो नहीं आएगा a mayor से पहले आई आएगा या दगा आएगा और क्योंकि mayor ली एक adverb है इसलिए article हमेशा इसके बाद में आएगा ठीक है ना adverb हमेशा article से पहले आती है अगर वो verb के लिए आई है और वैसे जो है adjective जो है article के बाद आता है इतना तो समझ पहले है basic है बिल्कुल तो इस formula को अगर पगड़ के चले है तो एक concept आपका easy हो जाएगा reality is mayor an illusion reality सिर्फ एक illusion है सिर्फ एक चलावा है धोका है है ना तेको mayor लगा हुआ है और उसके बाद में लगा हुआ है एक article अगर mayor नाम के adjective को अब an को बना देंगे a a mayor illusion समझ भाइ इस बात को अगर आपको mayor यूज करना है तो लिखे a mayor और अगर आपको merely use करना है तो मैंने क्या बताया a mayor को merely a भी बोल सकते हैं तो अब यहां लिखें a mayor की जगा पे merely a चाए देशी तरीके से चले चाए पूरा technical तरीके से चले solution वही निकलेगा दोनों ही तरीकों से दोनों sentences सही है reality is a mayor illusion या reality is merely merely a illusion चला, a n को देख ले न यहां पे n बन जाएगा क्योंकि illusion लगा हुए next sentence merely words can't put food on the table सिरफ शब्द जो है table पे खाना नहीं ला सकते कुछ कमाने के लिए आपको कुछ करना पड़ेगा बातों से कमाई नहीं होगी put food on the table करना कुछ कमा के लाना, खाना खाना बनाने के लिए देखो सिरफ शब्द शब्द एक noun है और noun के लिए adjective हैगा merely तो adjective हैई नहीं, merely तो adverb है simple सा काम मुझे करना है या लिकना है mere words जब भी adjective की दुरों तो adverb नहीं लगेगी तो उस case में चुप चाप जो है adjective को mere को लगा दे ordinary people mere think how they shall spend their time men of talent use it आम आदमी सिरफ यही सोचता रहता है कि मैं वक्त कैसे गुजारूं, कैसे अपना time spend करूं, जो आदमी talent वाला होगा, वो सिरफ यह सोचेगा नहीं बलकि time को use भी करेगा वक्त काटेगा नहीं बलकि वक्त का फाइदा भी लेगा, man of talent use it, तो क्या करें भाई देखो सिरफ सोचना सोचने नाम के एक verb के लिए एक adverb की जरूत है verb को सिरफ adverb modify करेगी यहां mayor नाम का adjective modify नहीं कर सकता तो यहां पर आपको mayor लिए लिखना पड़ेगा it took us mayor 20 minutes to reach the station इस काम में हमें लगे सिरफ 20 minutes station पहुंचने में station पहुंचने में सिरफ 20 minutes हमें लगे mayor के बाद में 20 minutes लिखा हुआ है, खाली-खाली 20 minutes की बात हो रही है अगर आपको कोई number मिल जाए फिर सुन लो, कोई आंकड़ा मिल जाए तो उस आंकड़े से पहले या तो आप लिखें a mayor और या फिर लिखें mayor लिख ठीक है, तो यह thumb rule की तरह बता रहा हूँ, आपको rule of thumb है कोई भी आंकड़ा मिल जाए और सिर्फ लिखना हो, सिर्फ 20 मिनिट सिर्फ 200 रुपे, सिर्फ 4 घंटे सिर्फ 5 किलोमेटर तो a mayor 20 रुपीज merely 20 रुपीज a mayor 5 किलोमेटर, merely 5 किलोमेटर a mayor 4 hours merely 4 hours यह formula याद रखोगे, तो आपका मोटा मोटा काम बन जाएगा थोड़ा complicated concept है एक दो बार इसको revise कर लेना अलग से एक वीडियो है यहाँ कोशिश करता हूँ, आज अभी आई बटन में डाल देता हूँ last question दे रहा हूँ, as homework आपको we humans are mere the instruments of fate हम humans सिर्फ instruments है सिर्फ जरिया है नसीब का नसीब को जैसे खेलना होता है वो खेल लेता है हमारे हमें जरिया बना करके कोशिश करो इसको बनाने की देख ले न, article की position क्या है और क्या use करूँ, मैं mere लिए लगाउ, mere लगाउ article पहले, article बाद में comments में डालना, सही हो गलत आपको वही comments में बता देंगे चलिए, last paragraph है 2-3 sentences में करें जी, besides there is the all important issue of front linkages for infra that is created करें, इसी के साथ में सबसे important issue एक और भी है, जो है infra के front linkage का जो infra create हो रहा है front linkage का मतलब क्या होता है आपने infrastructure ऐसा बनाया कि वहाँ पे कोई railway का डबा बनाने वाली company आ जाए, जो railway की बोगियां बनाये, infrastructure तो ऐसा बनाया, लेकिन आपने company जो बाद में आई, वो बनाएगी वहाँ पे जहाज समझ पारें आप, अगर जहाज बनाने वाली company वहाँ आएगी तो वो infrastructure सारा का सारा समंदर किनारे होना चाहिए था तो infrastructure पहले सोच के बनाया जाता है कौन सी company आएगी, उसको front linkage बोलते है, company उसे बात की जाती है कि तुम आओगे, यहाँ car बनाओगे तो car बनाने के सबसे infra बना दे तुमारे लिए तो यह front linkages का all important issue भी हमारे सामने रहता है, हमारी planning बहुत खराब होती है issue की भवबे is infra के लिए आया that, that की भवबे is created, करा है while government has enumerated sectors in which it seeks investments, will companies be forthcoming करा है, इस काम के लिए, front linkage के लिए, जहाँ government ने enumerate कर दिया है, table बनाके detail देकर के, आंकडों में बता दिया है उन sectors को, जिसमें ये investment सीक करेगी, जिसमें ये company को बुलाएगी निवेश करने के लिए करें, जहाँ sector सरकार ने बता दिये है, करें लेकिन सवाल ये कि क्या वो company भी forthcoming होगी, आगे से आएंगी available होगी, सरकार तो बोल रिए कि इस company को बुलाएँगे, इसको बुलाएँगे क्या उस sector से company वास्तम में आना चाहेंगी ये भी तो एक सवाल है government की वोबय है, has enumerated it की वोबय सीक्स, it आया सरकार के लिए companies की वोबय will be will be forthcoming चलिए, ये question पूचा हुआ है इसलिए helping work को subject से पहले रखा हुआ है करा investments, investment by Indian companies is yet to pick up करा investment जो है भारतिये कंपनियों के द्वारा अभी भी उसका pick up होना बागी है उसका जोरों से आना बागी है pick up होना यानि किसी चीज का intensify होना करा and FTI has been on a declining trend for past 2 years और जो बाहर की कंपनियों से investment है जिसको FDI बोलते है foreign direct investment करेव वो एक declining trend पे है वो एक गिरते हुए curve पे है पड़ाव पे है पिछले 2 सालों से तो बारत की कंपनियों मनाए तो उसको local investment बोलते हैंगे domestic investment और अगर बाहर से कोई Hyundai आजाए कोई Ford Motors आगर के plant लगाए तो उसको बोलते है foreign direct investment तो दोनों ही declining curve पे यह trend में चल रही है Creating infra is sound policy but a change in investment climate is a must कराइण infra को create करना बड़ी अच्छी policy है लेकिन एक change, एक बदलाव निवेश के महोल में लाना वो एक must है, बहुत जरूरी चीज है If policy is to translate into results policy को translate करना है results में इसको सही नतीजों पे पहुचाना है यह investment climate के आगे एक दो paragraphs और भी थे जो मैंने छोड़ दियें क्योंकि article लंबा हो जाएगा उसमें बताया हुए सरकार कभी भी कोई text लगा देती है नया company ने हजारों क्रोड लगा के plant लगाया सब कुछ शुरू किया काम और सरकार बोलती है कल से यह नया text लगेगा आप पे तो company है इसलिए कतराती है इंडिया आने से कि इनका तो कुछ पता ही नहीं है investment climate इनका बड़ा आस्थिर है बड़ा changeable है तो वो एक दो paragraphs मैंने निकाल दी है चलिए class को wrap up करते है आज आप first question पर इन में से कौन सी tone जो है article की आप बता सकते हो author की आपके हिसाब से होनी चाहिए optimistic, cautious, pessimistic and critical neutral and disinterested, enthusiastic and hopeful industrial city initiative को लेकर के हमारा article कि this tone में बात कर रहा है देखो जी बड़ा optimistic है बड़ी आशावाद दिखा रहा है लेकिन सावधानी भी दे रहा है चेता भी रहा है कि पिछले वाले plans की मुसीवतें इस plan में ना आ जाए तो answer बनेगा जी optimistic but cautious खुद से try देते रहा करो साथ में वीडियो को post कर लिया करो ठीक है चलो next question है जी author क्या कहना चाता है statement के जरिए कि एक change in investment climate is a must if false is to translate into results इस बात का असान भाषा में क्या meanings है कोशिश करो निकालने की खुद से एक बार देखो जी इसका आसान भाषा में ये meaning है कि government को जरूत है कि वो focus करें कि conditions improve हो सकें बिजनसे के investment के लिए ठीक है दूसरे का option मन जाएगा policy change investment तभी होगा ना जब आप conditions को improve करोगे चली बीच में वो कैप के questions है come up with होना epitomy, green field का antonym आपसे पूचा है और अगर किसी journey पे आप निकले हैं तो set out करेंगे या set aside करेंगे चारो अच्छे से phrasal verbs, antonym, synonym one word आपको करवाए थे खुच से try देना है वीडियो के first comment में answer डाल दी है वहाँ से match करते रहना last में 2 errors मिलेंगी पहली error आपको मिलेगी इस word की वज़े से और दूसरी आपको मिल सकती है इस word के आसपास again first comment में वीडियो के नीचे सारे answers रखे हुए है उसमें read more पे click करना सारे answers आपको मिल जाएंगे लंबा comment होता हुँ है न चलिए चेक करके बताना कितने marks मिले आपको out of 9 2 मिले, 9 मिले, 5 मिले, 4 मिले class कैसी लगी आज की कुछ नया सीखा हो पूरी देखने वाले बच्चे class PD लिख देना सर पूरा देखा और अगर सब समझ में आया हो तो PDI लिखना सर इंट्रस्टिंग भी लगा यह आपका feedback देने का तरीका है हर session के बाद जरूर से दिया करो चलिए until then कल आपसे होगी मुलाकात कल आपसे लेंगी मुलाकात कल की class में जिन बच्चों को courses की जरू होता है extra classes की जरू होता है you can take the benefits of the courses application को download करें YET app को आपको writing का, SSC का और banking का in fact UPSC का भी course मिल जाएगा affordable courses है महनुद करना चाते हैं तो आपको download करें comment section में link रखा गया है you can take the benefits चलिए until then signing out